आप मुझे कभी भी भोजन लेने साथ लेकर नहीं जाते। अगर मैं बाहर नहीं जाऊंगी तो मुझे कैसे पता चलेगा कि भोजन कहाँ से मिलता है? अभी मैं हूँ, मेरे होते हुए आपको भोजन की कैसी चिंता। आप घर को देखा करो और भोजन का काम मेरा है। ऐसे रोज की तरह मिट्ठू भोजन की खोज में निकल जाता है। वो उड़ता हुआ किसान के खेत की तरफ निकल जाता है। वहाँ उसे एक पेड़ पर कुछ अमरूद नजर आते हैं। मिट्ठू तोता सीधा उस पेड़ की तरफ जाता है। आज तो मेरी पत्नी मीठे मीठे अमरूद देखकर खुश हो जाएगी। ऐसे सोचते हुए मिट्ठू तोता मन ही मन में बहुत खुश था। वो बेचारा ये नहीं जानता था कि आज उसकी सारी खुशियाँ खत्म होने वाली थीं, क्योंकि थोड़ी दूर छुपा शिकारी उसका निशाना बनाने वाला था। फिर शिकारी अपना तीर चलाता है जो सीधा तोते के छोटे से शरीर को लहूलुहान कर देता है और वो वहीं मर जाता है। उड़ता हुआ कबूतर वहां से गुजर रहा था। मिट्ठू को वहां मरा हुआ देखकर कबूतर सीधा मिट्ठू के घर जाता है।
हरियाली बहन, मैंने देखा कि आपका पति अमरूद के पेड़ के पास मरा पड़ा था। वो खून से लथपथ था।
ये सुनना था कि हरियाली तोती रोने लग जाती है। मेरा मिट्ठू मुझे छोड़कर चला गया। अभी तो हमारी शादी को एक महीना ही हुआ था। अब मैं कैसे अकेली जिंदगी गुजारूंगी। <laughs> तोती ऐसे रोए जा रही थी। कौवा और कौवी भी वहां आ जाते हैं। वो मिट्ठू के पड़ोसी थे। अमरूद खाने को हमारा भी मन करता है, हम तो कभी वहां नहीं गए। मिट्ठू को किसने कहा था कि इंसानों की बस्ती की तरफ अमरूद खाने जाओ, अब जान गंवा बैठा है।
गोरी बहन, आनी को कौन टाल सकता है।
अभी आज ही मैं अपने मिट्ठू से कह रही थी कि भोजन लेने मुझे भी साथ लेकर जाया करो। तोती, अब तुम्हारा यहाँ रहना बहुत मुश्किल है। मेरी मानो तो तुम अपने मैके चली जाओ। अब यहाँ कौन है तुम्हारा? कौन तुम्हें रोज रोज भोजन ला कर देगा?
ऐसे कहते हुए गोरी, कालू कौवा और कबूतर वहाँ से चले जाते हैं। रात हो जाती है।
कालू जी, तोता तो मर गया। मुझे मिट्ठू का घर बहुत सुंदर लगता है। अगर किसी तरह ये हरियाली तोती यहाँ से चली जाए तो ये घर हमारा हो जाएगा।
गोरी, हरियाली तोती को अभी कुछ पता नहीं है कि भोजन कहाँ से मिलेगा। एक दो दिन भूखी मरेगी तो खुद ही यहाँ से चली जाएगी।
ऐसा कहते हुए वो दोनों हंसने लग जाते हैं। दूसरे रोज हरियाली तोती अपने पड़ोसियों के पास आती है।
मैं आपसे पूछने आई थी कि आपने भोजन लेने कब जाना है। हम तो शाम को जाते हैं, आप चिंता ना करें, आप घर जाएं। जब हम शाम को भोजन लेने गए तो तुम्हें साथ ले जाएंगे। भूल ना जाना, मैं आपका इंतजार कर रही हूँ।
ऐसा कहते हुए हरियाली तोती वहाँ से चली जाती है।
अब चलो जल्दी से अपना भोजन ले आते हैं और हरियाली मरेगी भूख से।
फिर वो दोनों भोजन लेने चले जाते हैं। शाम तक हरियाली गोरी और कालू का इंतजार करती है। जब कौवा और कौवी नहीं आते तो डरते डरते हरियाली अकेले ही अपने घर से निकलती है। प्यारे दोस्तों, इस कहानी को आगे देखने से पहले पहले जल्दी से इसे लाइक कर दें और जिस जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब कर दे। आपका धन्यवाद। वो ये तो नहीं जानती थी कि भोजन कहाँ से मिलेगा, मगर फिर भी वो उड़ती रहती है। थोड़ा आगे हरियाली तोती को एक जगह चिड़िया बैठी हुई दिखाई देती है। हरियाली तोती वहाँ जाती है। हरियाली तोती चिड़िया के पास बैठकर रोने लग जाती है। तोती, आप रो क्यों रही हो? क्या बात है?
मैं जंगल की दूसरी दिशा से आई हूँ। मेरे पति कल मर गए और मैं भोजन लेने आई हूँ।
तोती, मगर इस समय तो भोजन नहीं मिलता। सब पक्षी सुबह सुबह सूरज निकलने के साथ ही भोजन लेने निकलते हैं।
मेरे पड़ोस में कालू कौवा और गोरी कौवी रहते हैं। उन्होंने मुझे कहा कि शाम को भोजन लेने जाएंगे।
क्या? वो तो कब से भोजन लेकर चले गए हैं। वो बहुत शैतान हैं। उन्होंने आपसे झूठ बोला होगा।
मेरे पास कुछ ज़्यादा भोजन है, मैं इसमें से कुछ भोजन आपको दे देती हूँ और चलें मुझे अपना घर दिखाएं। कल से मैं हर रोज़ आपको भोजन लेने साथ ले जाया करूँगी। मेरे पड़ोसियों ने मुश्किल समय में मेरा साथ देने की बजाय मुझे भूखी मारना चाहा। आप बहुत अच्छी हो चिड़िया। फिर चिड़िया हरियाली तोती के साथ उसके घर जाती है। यहाँ तो मैं पहले भी आई थी, तब आपकी शादी नहीं हुई थी और मिट्ठू अकेला ही यहाँ रहता था। मैं सुबह आपका इंतजार करूँगी। फिर चिड़िया वहाँ से चली जाती है। थोड़ी देर बाद कौवा और कौवी हरियाली के पास आते हैं।
हरियाली, हम गए थे भोजन लेने, पूरे जंगल में भोजन नहीं है। आप ऐसा करो कि कल अपनी माँ के पास चली जाओ,
ताकि तुम दोनों मेरे घर पर कब्जा कर सको। मुझे ऐसे पड़ोसियों की कोई ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ से जा सकते हैं। मुझे चिड़िया ने सब बता दिया है।
कालू, एक तो चिड़िया कभी हमारी कोई चाल पूरी नहीं होने देती।
फिर गोरी और कालू वहाँ से चले जाते हैं। हरियाली और चिड़िया में दोस्ती हो जाती है और वो खुशी-खुशी अपनी जिंदगी गुजारती है। चिड़िया और कबूतर ने मिलकर मकई की खेती की थी। उन्होंने बहुत मेहनत की थी। अब उनकी फसल पककर तैयार थी। बस कुछ ही दिनों में वो अपनी फसल काटने ही वाले थे। कबूतर भैया, आज मैं शहर से बोरियां ले आऊंगी और फिर थोड़े दिनों तक हम अपनी फसल काट कर शहर की मंडी में बेच देंगे।
चिड़िया, मेरी बैलगाड़ी भी थोड़ी खराब है, तब तक मैं अपनी बैलगाड़ी भी ठीक करवा लेता हूँ।
उसी जंगल में एक कालू कौवा और गोरी कौवी भी रहते थे, जो चिड़िया और कबूतर की फसल पर नजर लगाए बैठे थे कि कब उनकी फसल पके और कब वो चोरी करें।
कालू, आज मैं चिड़िया और कबूतर की मकई की फसल के पास से गुजरी थी, उनकी फसल अब तैयार है।
अच्छा, तो फिर देर काहे की, हम आज से ही अपना काम शुरू करते हैं और दो तीन दिनों में सारी फसल चोरी कर लेंगे।
फिर आधी रात को गोरी कालू से कहती है,
हम एक साथ चोरी करने नहीं जाएंगे। कालू, एक दिन तुम चोरी करो और एक दिन मैं चोरी करूंगी। ऐसे हम बारी-बारी सो भी लिया करेंगे।
उपाय तो अच्छा है, फिर आज कौन जाएगा?
आज मैं जाती हूँ और कल तुम जाना।
फिर गोरी कौवी एक खाली बोरी लेती है और अपने घर से निकलती है। पूरा जंगल सुनसान था, सन्नाटा छाया हुआ था। गोरी बड़े आराम से मकई चोरी करती है और पूरी बोरी भर लेती है।
इतनी ही बहुत है, अगर और ज्यादा मकई डाली तो मुझसे बोझ उठाया नहीं जाएगा।
फिर गोरी कौवी वहां से चली जाती है। सुबह जब चिड़िया और कबूतर अपने खेत में आते हैं तो देखकर हैरान हो जाते हैं कि उनकी फसल तो किसी ने चोरी कर ली है। कबूतर भैया, मुझे ऐसा लग रहा है कि रात में हमारी फसल किसी ने चोरी की है।
कौन हो सकता है वो चोर? अगर हमने चोर ना पकड़ा तो वो हमारा सारा खेत खाली कर देगा।
चिड़िया का बेटा कुकू भी आज चिड़िया के साथ आया था। वो अपनी मम्मा से कहता है,
मम्मा, मेरे पास घर में एक सिक्योरिटी अलार्म है, क्यों ना हम वो सिक्योरिटी अलार्म खेत में लगा दें। फिर जब भी चोर आएगा तो अलार्म के शोर से हमें पता चल जाएगा।
अपने बेटे की ये बात चिड़िया को बहुत पसंद आती है। जाओ बेटा, आप जल्दी से वो सिक्योरिटी अलार्म लेकर आओ। फिर कुकू घर जाता है और अपना सिक्योरिटी अलार्म ले आता है।
मैं इसे यहाँ लगा देता हूँ और रात को हम इसे ऑन कर देंगे। फिर जैसे ही चोर आएगा तो ये अलार्म बजने लगेगा।
फिर वो ऐसा ही करते हैं। रात भी हो जाती है।
चल भी कालू, आज तुम्हारी बारी है।
मुझे पता है गोरी बोरी कहाँ है।
ये लो बोरी और अच्छे से भर कर लाना।
फिर कालू कौवा अपनी बोरी लेकर मकई चुराने चला जाता है। वो जैसे ही खेत में जाता है तो सिक्योरिटी अलार्म बजने लगता है। उससे पहले कि कौवा वहां से भागता, कबूतर डंडा लेकर आता है और उसकी खूब पिटाई करता है।
मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो, मैं तो देखने आया था कि मकई अभी कच्ची है या पक गई है। भागो यहाँ से, चोर कहीं के।
फिर कालू कौवा चुप करके वहां से चला जाता है।
अगर मैंने घर जाकर गोरी को बताया तो वो हंसेगी, मेरा मजाक उड़ाएगी। मैं उसे नहीं बताऊंगा कि कबूतर ने मुझे मारा है।
अरे कालू, क्या हुआ? खाली ही लौट आए हो?
मैंने बोरी कुछ ज्यादा ही भर ली थी, वजन ज्यादा था, इसलिए मैं मकई की बोरी अपने मित्र उल्लू के पास रख आया हूँ। हम वहाँ से उठा लेंगे।
कालू अपनी पत्नी से झूठ बोलता है। सुबह हो जाती है।
चिड़िया अब नहीं आएगा। रात को जब सिक्योरिटी अलार्म बजा तो मैं जाग ही रहा था।
अच्छा तो कौन था वो चोर?
वही कालू कौवा, और कौन था? मैंने भी ऐसी पिटाई की कि याद रखेगा, फिर कभी वो यहाँ नहीं आएगा।
रात फिर से हो जाती है और गोरी कालू से कहती है,
कालू जी आज बारी मेरी है, मैं जाती हूँ।
गोरी, ना ना, रहने दो, हमने पहले ही चिड़िया और कबूतर की आधी से ज्यादा मकई चोरी कर ली है, अब हम पकड़े जाएंगे।
मगर गोरी कालू की बात कहाँ मानती है। वो बोरी उठाती है और कालू की एक नहीं सुनती और फिर से मकई चोरी करने चली जाती है।
गोरी, आज तुम बहुत पिटोगी।
गोरी के खेत में जाते ही सिक्योरिटी अलार्म बजता है। कबूतर फिर से डंडा लेकर पहुंच जाता है। गोरी की खूब पिटाई होती है।
कबूतर भाई आज छोड़ दो, मैं फिर कभी नहीं आऊंगी।
कल तुम्हारा पति कालू भी ऐसे ही कह रहा था।
कसम ले लो, उसने मुझे नहीं बताया कि तुमने उसे पकड़कर मारा है। अगर मुझे पता होता तो मैं कभी यहाँ ना आती।
फिर गोरी जैसे तैसे वहाँ से भाग जाती है।
उस कालू के बच्चे ने मुझे नहीं बताया कि कबूतर ने उसे पकड़कर मारा है। मैं भी उसे कुछ नहीं बताऊंगी।
फिर गोरी घर पहुंच जाती है। कालू भी जाग ही रहा था।
गोरी, मकई कहाँ है?
मैं भी मकई अपनी सहेली के पास ही रख आई हूँ, कल उठा लेंगे। अब चुप करके सो जाओ।
फिर वो दोनों अपना मुंह दूसरी तरफ करके हंसने लगते हैं।